चाहे कोई भी नेता कैसा भी काम करे, लेकिन नितिन गडकरी पर जब जब सवाल उठते हैं तब तब नितिन गडकरी का ऐसा जवाब आता है कि लोग देखते हैं। और नितिन गडकरी जवाब अपने मुंह से नहीं देते हैं, अपने कलम से देते हैं। और नितिन गडकरी जो हमेशा से एकदम से भारत में रोड का जाल बिछाने के लिए जाने जाते हैं, उन्होंने अब बिहार को भी एक सौगात दी है। बिहार के लिए नितिन गडकरी ने 1712 करोड़ रुपए का आवंटन किया है और ये आवंटन लोगों के जीवन को एकदम से आसान बनाने वाला है। और इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जो पैसा नितिन गडकरी का मंत्रालय बिहार को दिया है, उस पैसे से बिहार में क्या होने वाला है। और अगर आपको जवाब जानने की जल्दी है तो जवाब ये है कि देखिए, पटना से बेतिया जाने में जो अब आपको पांच या छह घंटे लगते थे, अब आपको मात्र पटना से बेतिया जाने में ढाई से तीन घंटा लगेगा। और एनएचएआई का प्रोजेक्ट मंजूर हो गया है। बिहार के लिए 1712 करोड़ रुपया दे भी दिया गया है। और ये पैसा क्यों दिया है गया है, आप ये पहले जान लीजिए। ये पैसा दिया गया है जो नेशनल हाईवे एक सौ उनतालीस डब्ल्यू है, जो मानिकपुर से साहेबगंज तक है, इसका चौड़ीकरण के लिए दिया गया है। इस परियोजना में चौवालीस दशमलव पैंसठ किलोमीटर का रोड है और इसमें होगा क्या, तो इसमें तीन फ्लाईओवर बनेगा, पच्चीस अंडरपास बनेगा, एक पुल बनेगा और एक रेलवे ओवरब्रिज ब्रिज बनेगा। अब इससे रोड चौड़ा हो जाएगा और जो पुल बनेगा, अंडरपास बनेगा, रेलवे ओवरब्रिज बनेगा, इससे जो लोगों को बार बार रुकना पड़ता था, जिससे ट्रैफिक लगता था, अब वो ट्रैफिक बिल्कुल भी नहीं लगेगा। और नितिन गडकरी ने ये सौगात देते हुए ये भी मेंशन किया है कि जो buddha circuit है उसमें आसानी से लोगों को यातायात का परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। इसके अलावा मुजफ्फरपुर और वैशाली में जो बात है, वहां पर भी जो धार्मिक स्थल है वहां से भी कनेक्टिविटी इसकी बढ़ेगी, आर्थिक सहयोग भी मिलेगा। कनेक्टिविटी बढ़ने से क्या-क्या होता है यह हम और आप जानते हैं। अगर कहीं पे रास्ता बन जाए तो बहुत सारी चीजें वहां पर आने लगती हैं, अपने आप डेवलपमेंट होने लगता है। और नितिन गडकरी जो सड़क परिवहन मंत्री हैं भारत सरकार के अंतर्गत, तीसरी बार बने हैं और उनके शानदार कामों की तारीफ तेजस्वी यादव तक कर चुके हैं। आप याद करिए, आरा में कार्यक्रम था, नितिन गडकरी ने कहा, तेजस्वी यादव भी वहां पे गए थे और उन्होंने कहा था कि सब बात एक तरफ है, विरोध एक तरफ है, लेकिन नितिन गडकरी अच्छे नेता हैं, अच्छे मंत्री हैं, जो भी उनके पास सही काम को लेकर जाता है वो कभी किसी को मना नहीं करते हैं। और नितिन गडकरी ने एक नया सौगात एक तरीके से बिहार को दिया है। एक हजार सात सौ बारह करोड़ रुपया लगेगा, मानिकगंज से साहेबगंज तक का रास्ता बनेगा, चौवालीस दशमलव छह पांच किलोमीटर का वो रास्ता है। पूरा सड़क का चौड़ीकरण भी होगा, अंडरपास भी बनेगा, पुल भी बनेगा, फ्लाईओवर भी बनेगा, एक railway over foot over bridge बनेगा। और इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि पटना से बेतिया का दूरी कम होगा, मुजफ्फरपुर और वैशाली वालों का दूरी कम होगा, और ये तमाम चीजें बिहार के विकास में जो बाधा आ रही थी उससे रोकेंगी और बिहार चौगुनी गति से विकास करेगा।
नितिन गडकरी का और भी बहुत सारा अनाउंसमेंट आया है, कई सारा ऐसा पुल बुल है जो बिहार के लिए भी बनने जा रहा है और सबका पैसा आवंटन तो अभी नहीं हुआ है, लेकिन वो कतार में है। लेकिन अभी जो है मानिकगंज से साहिबगंज वाला जो पुल था उसको बनाया जा रहा है और इसमें अच्छाई ये है कि अब पटना से बेतिया जाना बड़ा आसान हो जाएगा। पाँच छः घंटे की जो दूरी थी वो महज ढाई से तीन घंटे में अब कम हो जाएगा, सीधा आधा टाइम हो जाएगा। अब आप सोच कर देखिए नितिन गडकरी का काम कैसा है। भारत सरकार के इकलौते मंत्री हैं जिनका शायद ही कोई हेटर होगा, जिनसे शायद ही कोई नफरत करता होगा या राजनीतिक तौर पर असहमत होगा। नितिन गडकरी उस क्वालिटी के नेता हैं जिनका सब लोग तारीफ करता है और अब जो नितिन गडकरी ने बिहार को ये सौगात दिया है ये भी वाकई में बड़ा शानदार है। बाकी इस पर आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।